जो ऐसी हिम्मत पैदा करेगा कि एग्जामिनर से बोलोगे कि नंबर काट के दिखाओ। मतलब कि अब रेलवे का कोई भी एग्जाम हो, reasoning में मिलेंगे पूरे नंबर। मैं अतुल अवस्थी आपको बनाऊंगा reasoning का राजा। साथियों, आप बनेंगे अतुल अवस्थी के सिग्नेचर, यानी जहां कहीं भी 10 सेकंड में उत्तर देने की बात होगी, जहां विकल्प से आंसर देने की बात होगी, वहां सबसे पहले नाम होगा आपका। तो दोस्तों, रेलवे रफ्तार reasoning को ज्वाइन करने के लिए अभी सब्सक्राइब करो रेलवे अड्डा 24/7। रोज सुबह 11 बजे तहलका क्लास, धमाकेदार क्लास और लाजवाब क्लास के साथ रोज सुबह 11 बजे आपका इंतजार करूंगा। रेलवे रफ्तार reasoning जो ऐसी हिम्मत पैदा करेगा कि एग्जामिनर से बोलोगे कि नंबर काट के दिखाओ। मतलब कि अब रेलवे का कोई भी एग्जाम हो, reasoning में मिलेंगे पूरे नंबर। मैं अतुल अवस्थी आपको बनाऊंगा reasoning का राजा। साथियों, आप बनेंगे अतुल अवस्थी के सिग्नेचर, यानी जहां कहीं भी 10 सेकंड में उत्तर देने की बात होगी, जहां विकल्प से आंसर देने की बात होगी, वहां सबसे पहले नाम होगा आपका। तो दोस्तों, रेलवे रफ्तार reasoning को ज्वाइन करने के लिए अभी सब्सक्राइब करो रेलवे अड्डा 24/7। रोज सुबह 11 बजे तहलका क्लास, धमाकेदार क्लास और लाजवाब क्लास के साथ रोज सुबह 11 बजे आपका इंतजार करूंगा। रेलवे रफ्तार reasoning जो ऐसी हिम्मत पैदा करेगा कि एग्जामिनर से बोलोगे कि नंबर काट के दिखाओ। मतलब कि अब रेलवे का कोई भी एग्जाम हो, reasoning में मिलेंगे पूरे नंबर। मैं अतुल अवस्थी आपको बनाऊंगा reasoning.
नमस्कार, प्रणाम, आदाब, जय हिंद। मैं अतुल अवस्थी और आज लाइव हूँ। <laughs> कई बच्चे ये कह रहे थे कि <clears throat> जो भी लोग मेरे साथ जुड़ रहे थे कि सर शाम को छः बजे लाइव क्यों नहीं आ रहे, ठीक है ना। एक्चुअली थोड़ी सी दिक्कत चल रही थी, है ना, थोड़ा सा सीजनल प्रॉब्लम थी, तो मैंने सोचा कि एक दो दिन रेस्ट कर लेते हैं। अब यहाँ से मैं बाउंस बैक लेकर चलूँगा। एमटीएस वाले कई लोग मेरे से पूछ रहे थे कि सर इस बार एमटीएस की कुछ व्यवस्था उस मतलब वो जो एक तेजी होती है ना कि एमटीएस, क्योंकि कई दिन से एकदम ठंडा माहौल चल रहा है कि हाँ सर ठीक है, हर चीज़ें चल रहा है, सात मई को फॉर्म आएगा फिर हम देखेंगे, तो तुम लोग बहुत मिस कर रहे थे मेरे को, ये मुझे ऐसा एहसास हुआ। मतलब कि शायद होली में तो वैसे भी नहीं चलनी थी, मैंने आपको पहले बोला था कि मैं दो दिन तो कोई क्लास नहीं लूंगा, दो दिन मैं प्रॉपर छुट्टी पर था, प्रॉपर छुट्टी पे था, खूब चौचक होली खेली है मैंने, ठीक है ना।
अब जब दो इसके बाद वाला कुछ दिन था जिसकी वजह से थोड़ा सा मेरे स्टूडियो में टेक्निकल प्रॉब्लम थी, इस वजह से मेरी शाम को मेरा पूरा नेट ही बंद था, नहीं चला, तो उस वजह से एक मेरी क्लास नहीं चल पाई थी। लेकिन आज मैं आप लोगों के लिए लाइव आया हूँ। आज कोई रिकॉर्डेड वीडियो नहीं है, ये कुछ नहीं है, एकदम लाइव में आया हूँ, है ना। तो अभी तक जो एमटीएस का माहौल चल रहा था तो अब सर होली तक था, अब एकदम खत्म। अब कोई भी ऐसा त्यौहार नहीं है जिसके लिए हमको बहुत ज़्यादा ये हो कि सर इस फेस्टिवल के बाद हम पढ़ेंगे या कुछ, एकदम चौचक व्यवस्था के साथ हम लोग यहाँ पर तैयार हैं। तो आशा करते हैं कि सब लोग बेहतरीन तरीके, अभी भी मेरे चेहरे पे थोड़ा सा कलर समझ में आ रहा होगा ना <laughs> एक ये भी कारण था कि एक दिन एक्स्ट्रा क्लास ना लेने का, इतना तगड़ा कलर था, देख रहे हो अभी तक हाथों में देखो, देख रहे हो ना। <laughs> तो चले फिर शुरुआत करें आज बेहतरीन तरीके से। आज देखो, आज फिर अगर मैंने आप लोगों के लिए कुछ बेहतरीन व्यवस्था अगर लगे कि सर आज आप देर से आए लेकिन इतना दुरुस्त आए, इतनी बेहतरीन व्यवस्था करके लाए, एमटीएस का बहुत जल्दी मैं तुम लोगों को फिर से एक ऐसा तूफानी, क्योंकि तुम लोग इस बार सोचे हो, इस बार एमटीएस तुमको एक तोहफा देने वाला है। क्यों? क्योंकि जितने लोगों को लगता है कि एमटीएस एग्जाम में इस बार कहीं मैथ्स और reasoning, क्योंकि दो बार एग्जाम में लोगों को लगा कि जो सबसे कैलकुलेटिव चीज होती है भाई, इनमें से अगर मैथ्स को भी अंदर रखता, मैथ्स को अंदर रखता, reasoning और इंग्लिश को, reasoning और इंग्लिश को अगर ऑप्शनल बना देता तो लोगों को दर्द ना होता, लेकिन उसमें इसने इसको ऑप्शनल बना के दो चीजों को मेंस में डाला। इस वजह से कई बच्चे सोच रहे हैं, और ये शायद इस बार उनका जो प्रेडिक्शन है वो सही आ जाए कि ये जो दो पैटर्न बना हुआ है, ठीक है ना, इस बार इनमें से कोई उछल के आपको इधर देखने को मौका मिले और इधर से कोई इधर आ जाए, या फिर ये पैटर्न जो होता है ना क्वालिफाइंग वाला, ये पैटर्न इस बार खत्म हो जाए, ऐसी आशंका है। ये भी जब जैसे जो आपस में बातें होती हैं उस हिसाब से। तो मैंने सबसे कहा था कि सात मई का जो तुम लोग रोज मेरी मेरे से मिलने की आदत है, जो लोग शाम को रोज मेरे साथ मिल रहे हैं, मैंने सबसे बोला था कि इस बार जितने लोग एमटीएस को लेकर अब आ गया है तुम्हारा भाई, अब देखो तुम्हारे अंदर एक नया उत्साह भर दूंगा। अभी तक होली तक थोड़ा सा ये मिसिंग लग रहा था ना, अरे सर मजा नहीं आ रहा है, मतलब पढ़ाई तो होती ही है, पढ़ना तो है ही जिंदगी में कुछ कर, लेकिन थोड़ा सा होता है ना कि एक सर कुछ कैटलिस्ट जैसे कुछ हो जाए ना, एक बेहतरीन सा कोई उत्प्रेरक आ जाए कि मजा आ जाए पढ़ने में। तो बस अब शुरू कर दिया है मैंने, आज इससे शुरू कर रहा हूँ। सीधे अब देर नहीं करेंगे, सीधे क्वेश्चंस पे चलते हैं और क्वेश्चन के माध्यम से आज मैं हर चीजें आपको बताऊंगा, ठीक है ना। चलो पहला सवाल दिखाता हूं आपको। पहले आप सवाल देखो, ये आपका टाइमर, मैं आपके सामने से हट गया, 21 सेकंड आपके पास पूरा है। आप 21 सेकंड में देखो कि इसमें से कौन सा सही होगा, अगर होगा तो क्यों होगा, जल्दी से बताओ। आप आराम से सोचो। अब मैं आपसे फिर कह रहा हूं, आज के क्वेश्चन मैंने इतने छांट के डाले हैं कि तुम लोग आज तुम लोगों को घुटनों पे बैठा दूंगा, ये मैं प्रॉमिस करता हूं। मैं इतना शानदार सवाल है, मैं आप लोगों से कहूंगा कि आप लोगों में अगर किसी में हिम्मत है, एकदम शानदार सवाल लेकर आया हूं, अगर आप में हिम्मत है तो आप इसे एक बार करके दिखाओ, देखें जरा आप इसे करते कैसे हो। ऐसा अगर, और मेरी बात अगर सही लगे ना, और लगे कि अरे हाँ सर सही कह रहे हैं, गजब सवाल है, तो मुझे फॉलो करना। सुनना जरा, इधर आओ, दो सेकंड इधर आओ। बोले क्या सर, जरा गौर से देखना उसने किया क्या है।
ये डार्क लिखा हुआ है, ये डार्क लिखा हुआ है, नीचे क्या लिखा है, टी एम एफ सी। मैंने सबको समझाया है कि सर हमें ऐसे नहीं समझ में आता, तुम ही नहीं दुनिया में किसी को ऐसे समझ में नहीं आता कि अल्फाबेट से अल्फाबेट कैसे करें, लेकिन हमारे नसों में, हमारी नसों में क्या बहता है, नंबर बहता है। अगर ये चार है, ये एक है, ये अट्ठारह है और ये ग्यारह है, ये बीस है, ये तेरह है, ये छह है और ये तीन है। तो अगर मैं आपसे कहूं कि इसका इससे क्या रिलेशन है, बोले सर माइनस वन, ठीक है ना, माइनस वन है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा मुझे मजा नहीं आया, नहीं। अब एक चीज मैं देखता हूं, मैं क्यों तुमसे कह रहा था कि ये इंपॉर्टेंट है तुम्हारे लिए। ये देखो चार दो छह एक दो तीन, आप समझ में आया? जैसे ग्यारह में दो जुड़ा तेरह, अट्ठारह में दो जुड़ा बीस, यानी प्लस टू हो रहा है, लेकिन प्लस टू कैसे हो रहा है जरा देखो, ये बात सही है कि नहीं। अब अगर तुमको करना है, अब जैसे ये तो तुमको पता चल गया, सपोज करो ये करने में तुमको लग गया, अब अब इसके बाद ये चीज यहां मत करना, ये चीज यहां मत करना, ये ऑप्शन बता देगा कि सबसे पहले क्या करना है। देखो ना इसको देखो, ना इसको देखो, ना इसको देखो, ना इसको देखो, सीधे पीछे देखो। पीछे ये वाला अल्फाबेट कहां से आ रहा है, ये वाला अल्फाबेट दूसरे वाले अल्फाबेट में प्लस टू जोड़कर आ रहा है, तो यानी लास्ट में बारह दो चौदह, यानी अंत में एन आना चाहिए। अंत में एन केवल तीसरे में है, यानी ये चला गया, ये चला गया, ये चला गया, तो पूरा सॉल्व करने की जरूरत नहीं, और हमने बोल दिया C will be the right answer. मुझे ये समझ में आ गया। अब कुछ लोगों की आदत क्या होती है, पहले ये उन्होंने बना लिया, अब यही चीज वो यहां पे भी बनाना शुरू कर देंगे। तो मैं एक बार आपको पैटर्न समझने के लिए तो बनाना पड़ेगा, लेकिन इसके बाद फिर आप ऑप्शन से जवाब दे देंगे कि सर ऑप्शन से third will be the right answer. बोलो सहमत हो मेरी बात से? बोलते नहीं हो यार, सहमत हो मेरी बात से? आ गई बात समझ में? आ गई बात समझ में? बोल दो लाल मेरे। हाँ चलो आगे चलते, आगे चलते, तुमको परेशान नहीं करेंगे ज्यादा, हम परेशान नहीं करेंगे, लेकिन अगर दे सको जवाब तो इसका दे के दिखा दो, दे सको तो इसका जवाब दे के दिखा दो। आ जाए कि हाँ सर हमसे हो जाएगा तो मुझे बताना। आराम से देख लो, अगर लगे कि हाँ सर सही कह रहे हैं तो मुझे फॉलो करना कि मेरा कहना सही है कि नहीं। एक तरीके से देखो, जैसे मैंने आपसे बोला कि अब आपको कई लोगों को लग रहा है ये कैसे हुआ, देखो यहाँ डब्ल्यू है, यहाँ भी डब्ल्यू है, यहाँ ए है, यहाँ पे भी A, W A G E, W A G E S ये है, W A G E S, W A G E S. तो यहाँ पर हम क्या देखेंगे, V O L T, V O L T, volt हो गया। और अगर ऐसा लग रहा है कि अरे यार इस क्वेश्चन में तो दम ही नहीं था, मैं यहां तक सोच क्यों नहीं पाया, तो ये सिर्फ छह बजे जुड़ना शुरू कर दो, तुमको मैक्सिमम समझ में आ जाएगा कि अच्छा यार ऐसा भी क्वेश्चन आता है क्या। सिर्फ सुन लो, मैं पैंतालीस मिनट बाद अभी नमस्ते कर लूंगा तुमसे, लेकिन कम से कम सुन लो कि हाँ इतने टाइप के सवाल मुझे आते हैं। जैसे ये सवाल ऑड वन आउट वाला, इनमें से कोई तीन किसी तरीके से एक समान है, कोई एक अलग है। मैं तुमको पूरी स्वतंत्रता देता हूं, तुम सोच के भी जवाब नहीं दे पाओगे, और फिर देखना जब मैं आंसर बताऊंगा तो तुम्हारा रिएक्शन होगा इतना इजी स्ट्राइक क्यों नहीं किया दिमाग में? 21 सेकंड है, आराम से देख लो। ये मैं हट गया स्क्रीन से, तुम और तुम्हारा सवाल। ओह, आ जाए समझ में तो मुझे बताना, ना आए तो कतई मत बताना। अब देखो, जैसे तुमने एक चीज देखा, अगर हम लोग जरा सा भी समझदार हैं तो हम यही करेंगे ना कि पंद्रह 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 काट दिए, काट दिए। अब देखो ये भी क्या है, इवन नंबर है, ये भी क्या है, इवन नंबर है, ये भी क्या है, इवन नंबर है, लेकिन तिरासी जो है इवन नंबर नहीं है। सीधा सीधा सा बात था, चलो हो गया, ठीक है, इसमें ज्यादा टाइम खर्च नहीं करते, लेकिन ऐसा भी होता है और ये हो गया। इसका जवाब बताओ जरा, तो इसका जवाब बताओ क्या होगा। अब देखो मैं तुमसे क्या बताता हूं, मैं, मैं सिखाना क्या तुमको चाहता हूं, हम लोग जिंदगी भर पढ़ते हैं, या तो ऐसे ऐसे बॉक्स बना रहेगा, ऐसे ऐसे कटा रहेगा, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क बता देगा, बताओ यहाँ पे क्या आएगा। याद रखना जितने तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है मिसिंग नंबर को उतने तरीके से सीख लो, तुम्हारा दर्द खत्म हो जाएगा। जैसे तुम लोग यहाँ पर देखो, उसने क्या किया, यहाँ पे टू की पावर फोर कर दिया, टू की पावर फोर कर दिया, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह, और चार की पावर चार कर दिया, चार चौक सोलह चौको चौसठ चौको, ये हो गया, ठीक है ना। तो एक की पावर चार करोगे एक ही आएगा, तीन की पावर चार करोगे तीन त्रोका नौ त्रिक सत्ताईस तिया इक्यासी आ गया। तो फाइव की पावर फोर, चार का पावर दो सौ छप्पन, पचास पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस पंचे छह सौ पच्चीस, यानी यहाँ पे छह सौ पच्चीस आ जाएगा। अच्छा, अभी तक सबको आसान लग रहा है? अभी तक किसी को दर्द तो नहीं हुआ? अभी तक कैसा एहसास हो रहा है? हाँ, इट्स नॉर्मल, हाँ, I can do anything sir, it's ये तो आता है तो ये तो मैं आराम से कर लूंगा। अभी आत्मविश्वास प्रबल है ना, अभी मैं डस लूंगा तुमको थोड़ी देर में, ठीक है। अभी तो मैंने डसना शुरू भी नहीं किया तुम्हें, अभी तो सिर्फ कई दिन बाद आया हूं तो मैं देख रहा हूं कि मेरे बालकों का माहौल कैसा है, है ना। अभी मैं आपको डसना शुरू करूंगा, अभी तक तो माहौल सही है ना? Yes sir, it's a lot of easy है ना। बस आइए चलते हैं आगे। अभी तो मैंने आपको डसना शुरू भी नहीं किया है बेटा, आप आराम से बताइए आंसर क्या हो। अभी मैं लाइन से डसूंगा बेटा, है ना, समय निकाल के डसूंगा, आराम से डसूंगा आपको। आप कहोगे कि अरे सर हाँ ऐसा भी तो हो सकता है। चलो अब देखो लाल मेरे, जैसे ये सवाल आपसे पूछा, 21 सेकंड ले लो। वैसे मुझे नहीं लगता कि आपको मुझे 21 सेकंड इसमें देना चाहिए। क्यों? अगर ये 5 है, अगर ये 5 है तो उससे एक बड़ी संख्या 6 है और 6 का 5 में गुणा कर दिया तो 30 आ गया। मुझे नहीं लगता कि इसमें तुम्हें एक्स्ट्रा टाइम देना चाहिए। इसकी प्लेस वैल्यू 7 है, 7 से एक बड़ी संख्या 8 होती है और 8 का अगर 7 में गुणा कर देगा तो 8 सते यहाँ पे 56 हो जाएगा, यहाँ पे 56 बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। मुझे नहीं लगता कि अभी तक कुछ भी तुमको सांस लेने में दिक्कत हो या छाती में जलन हो या कुछ सांस फूल रही हो, अभी तक ऐसा कुछ नहीं हुआ हो, है ना।
बस कुछ देर और मैं आपको हर तरीके के सवाल बताऊंगा। इसमें कुल कितने ट्रायंगल है, मैं तुमको इसमें एक जादू सिखाऊंगा, तुम चाहे जितनी तेज कर लो, मैं तुमको मात्र 10 सेकंड का सोल्यूशन बताऊंगा, 10 सेकंड सोल्यूशन बताऊंगा, 10 सेकंड में परफेक्ट आंसर, 10 सेकंड में परफेक्ट आंसर, ये बात याद रखना। तुम आराम से सोच लो पहले, बात सही लगेगी तो समर्थन करना। आज तुम, हाँ है ना, अब आज एक चीज, एक एक नई चीज सीख लो। पूछे क्या, देखो बिटवा लाल मेरे, आज मैं लाइव इसीलिए, आज आज रिकॉर्डेड वीडियो नहीं है तो कई लोग इसी में टेंशन में रहते हैं, आज भी मास्टर साहब की रिकॉर्डेड वीडियो चल रही। अब एक सूत्र सीख लो, ये सूत्र है और ये सूत्र जिंदगी भर याद रखना, तुम लोगों को पता है लेकिन तुमने कभी गौर नहीं किया। सूत्र क्या है कि अगर कभी ऐसे कटा होता है, ये चीज सीख लो, जिंदगी भर काम आएगी। अगर ये ऐसे करके ऐसे ऐसे कटा है, ठीक है, ऐसे ऐसे कटा है, है ना, तो जब भी आपसे कोई पूछे इसमें कितने ट्रायंगल है, तो आप लोग एक ही चीज करते थे कि सर 1 2 3 4, 4 का 2 गुना 8, ये तो सभी को पता था, और इसी तरीके से यहाँ पे भी 4 का 2 गुना 8। लेकिन जब भी कोई लाइन किन्हीं दो चतुर्भुज को जोड़े उसके ऊपर मैंने आपको 2 लिखने को कहा था, ठीक है ना। जब भी कोई लाइन किन्हीं दो चतुर्भुज को जोड़े उसके ऊपर 2 लिख दो, ताकि ये तुमको बार बार गिनना ना पड़े। जब भी कोई लाइन किन्हीं इस फॉर्मेट में 4 4 के फॉर्मेट में अगर कोई चतुर्भुज जुड़े तो उसके ऊपर 2 लिख दो। लेकिन जब कहीं ऐसी दिख, ऐसा हो 1 2 3 4 5 6 7 8, तो यहाँ पे 4 4 में कटा था, यहाँ 8 कटा, तो ये वाला तो हो गई 8 दूनी 16, यानी 16 यहाँ, 16 यहाँ, 16 यहाँ, 16 यहाँ, ठीक है। लेकिन ये वाला जो मैंने आपको फॉर्मेट बताया था, ये जब भी कोई लाइन किन्हीं दो चतुर्भुज को जोड़े इसके ऊपर 4 लिख लेना, क्योंकि 8 वाला होता है तो जब भी कोई लाइन किन्हीं दो चतुर्भुज को जोड़े उसके ऊपर 2 लिखते हैं, और जब भी 16 16 का जुड़े तो यहाँ पे भी 4 लिख लेना और यहाँ पे भी 4, यानी इसमें भी 4 इसमें भी 4, ठीक है ना। तो तुम्हारे पास ये याद रखना, इसको ऐसे ऐसे कर लो ताकि तुमको दिख जाए ये। तो ये 16 16 16 16 और बीच में 4 4 4 4 4 है ना, तो 16 16 32 16 48 16 चौको चौसठ, चौसठ, चार आठ चार तीन बारह, चार दो छह, छिहत्तर will be the right. ये याद रहेगा कि भूल जाओगे? मतलब ऐसा नहीं कई लोग बोले कि सर 72 होगा, सर 74 होगा, सर 75 होगा, सर 78 होगा, कोई कंफ्यूजन वाली बात नहीं होनी चाहिए, साफ सुथरी बात होनी चाहिए। ये समझ में आ गया कि नहीं आ गया? बोलो ना बेटा, समझ में आ गया कि नहीं आ गया? मुझे नहीं लगता कि इसमें किसी को कोई दर्द होगा, ठीक है ना। चलो अब कुछ ना कुछ मैंने आपसे बोला था ना, अगर हिम्मत है तो अंत तक रुकना। मैं अभी जो बीच में कराता हूँ, बड़े दिन बाद में तुमसे मुलाकात कर रहा हूँ, इसलिए माहौल एकदम ठंडा रखा हुआ है, बहुत ज्यादा मैं आप लोगों को परेशान नहीं कर रहा। लेकिन मैं आपसे कह रहा हूँ अब चलो थोड़ा सा, क्योंकि थोड़ा सा तो परेशान करूंगा ही बीच बीच में, इसको आराम से बता दो आंसर क्या होगा, मैं आपको बिल्कुल नहीं बोलता। हो जाए तो ठीक है, नहीं हो जाए पाए तो सिर्फ सॉरी लिख देना कि अरे सर इसमें तो आपने डस ही लिया था हम लोगों को। हाँ ये आराम से लिख के बताओ, हो जाता है तो ठीक है, नहीं होता तो कोई बात नहीं। हाँ सॉरी बोल दो, नहीं हो रहा है तो एक बार एक्सेप्ट कर लो कि सर नहीं हो रहा, ताकि मुझे थोड़ा सा एहसास हो कि हाँ चलो तुम लोगों को नहीं समझ में आया, तुम लोग मुझसे पूछने की कोशिश कर रहे थे तो चलो ठीक है, नहीं आ रहा है तुम छोड़ दो मेरे ऊपर। लेकिन जब मैं तुमको कसम से, मैं कसम से बता रहा हूँ, इस सीरीज का मैं आंसर बताऊंगा, तुमको इतना गिल्ट महसूस होगा कि अरे यार इतना आसान था, क्योंकि ये reasoning है। मैथ्स होता कि कोई फॉर्मेट फॉलो हो रहा होता तो चलो ठीक है, ये reasoning है, यहाँ कोस कोस में बदले पानी, तीन कोस में पानी, इसका सोल्यूशन बताऊंगा तुमको खुद में एहसास होगा क्यों गलत कर दिया मैंने, इसको तो मैं आराम से कर सकता था। ये चीज नहीं होने दूंगा। इधर आओ, देखो उसने किया क्या है, देखो गलत कहाँ की है, पता है यहाँ पे क्या कर रहा है वो, बोले हाँ सर ये है five plus three plus eight, यानी पांच तीन आठ, यानी आठ आठ सोलह। अभी तुम खुद कहोगे कि हाँ सर बात सही कह रहे थे। फिर क्या है seven plus two plus five, पांच दो सात, सात सात चौदह, समझ गए ना। अगला बारह आएगा, सोलह चौदह। अब यहां पे देखो आठ प्लस एक प्लस तीन, तीन एक चार, आठ चार बारह, यानी ऐसा कौन है जिनको जोड़ने पर दस आएगा, तो पहला ही है सात सौ बारह, सात तीन दस, यहाँ पे आ जाएगा सात सौ बारह, सेवन प्लस वन प्लस टू बराबर टेन, तो यहाँ पर अगला टेन आ जाएगा। अब आपको कैसा, पहले मुझे बताओ कैसा लग रहा है, तुम पढ़ने में कमजोर तो नहीं हो ना, लेकिन ऐसा लग, ओहो अरे सर, जबकि तुम्हारी ट्रिग्नोमेट्री कितनी अच्छी है, तुम्हारी मैथ्स कितनी अच्छी है, आर एस अग्रवाल और कौन कौन सी किताबें तो तुम ऐसे ही एकदम चांट पहुंच के, टाटा मैग्रो हिल, आर एस अग्रवाल सब चांट पहुंच के खत्म कर, लेकिन ये गलत होता है, ये अंधेर नगरी चौपट राजा। मैं चाहता हूं कि पूरे नंबर जब भी, क्योंकि अगर इस बार नोटिफिकेशन चेंज हुआ ना तो तुम लोग परेशान हो जाओगे। और सिर्फ आनंद के साथ मेरे साथ जुड़ो, किसी को तकलीफ हो रही है, कैसा लग रहा है मुझे बताओ ना। तो अभी इजी इजी केवल कराता रहूंगा तो कैसे काम चले, कुछ तो फुल टॉस खेलने दो। ये देखो अगला सवाल कितना आसान दे दिया मैंने, क्योंकि अब शुरू में भी आसान, अंत में भी आसान। शुरू में जब तुम सवाल कर लिए तो कॉलर ऐसे टाइट कर लिया, अरे sir it's a lot of easy sir, क्या पूछ रहे हैं आप। अब जब मैंने डस लिया, अरे सर मेरा गलत हो गया, लो इसे करके दिखाओ।
हाँ, इसको आंसर बताओ, इसका आंसर बताओ। राहुल, चलो मिलके करते हैं, अकेले करोगे थोड़ा सा बोर हो जाओगे इस सवाल में, चलो मिलके करते हैं। राहुल ईस्ट की ओर 15 किलोमीटर जाता है, राहुल ईस्ट की ओर 15 किलोमीटर जाता है, चलो ठीक है। फिर वो साउथ, साउथ तो नीचे होता है, 11 किलोमीटर जाता है, 11 किलोमीटर जाता है। Then he turn to west, east इधर होता है, वेस्ट इधर होता है, और 10 किलोमीटर जाता है। तो 10 किलोमीटर को 10 किलोमीटर जैसा बनाना कि जो 15 से छोटा हो, ऐसा मत बना देना कि 10 किलोमीटर इधर जाता है तो ये बर्बाद हो जाएगा डायग्राम। जब भी इसको ऐसे बनाना कि 10 किलोमीटर बोला है तो 10 किलोमीटर जब बनाना तो 10 किलोमीटर 15 से छोटा होगा और 11 से भी छोटा होगा। 10 किलोमीटर 11 से भी छोटा होना चाहिए और 15 से भी छोटा होना चाहिए। इसके बाद वो अपने दाहिने मुड़ता है। अगर कोई इस तरफ मुंह करके खड़ा है तो इसका ये राइट होगा, ये लेफ्ट होगा, ठीक है। अपने दाहिने मुड़ता है 11 किलोमीटर, तो ये देखो ये 11 किलोमीटर है ना, तो एग्जैक्टली 11 किलोमीटर इसी लाइन पे टच हो जाएगा, तो अंत में 11 किलोमीटर चलता है। वह अपने प्रारंभिक बिंदु से, ये प्रारंभिक बिंदु है तो ये 10 है तो सामने वाला भी 10 हो जाएगा, तो यहां से लेके यहां तक 5 बचेगा, ये 5 है। कितनी दूरी पर? 5 किलोमीटर ईस्ट होगा। भाई अगर यहाँ पे ऐसे है तो ये ईस्ट डायरेक्शन है ना, तो 5 किलोमीटर ईस्ट होना चाहिए। अब बताओ, अच्छा मैंने तुम लोगों को एक चीज समझाई थी, ये तुमको तुम्हें पता है कि नहीं, मैंने सबको एक चीज समझाई थी, डिस्टेंस डायरेक्शन पे SSC CGL तक के लेवल में किसी की औकात नहीं जो तुम्हें फंसा ले। Blood relation, order ranking, sitting arrangement, syllogism, ये लैंग्वेज बेस्ड क्वेश्चन है। इसमें इतने, इतना कॉन्सेप्ट बताऊंगा, इतना कॉन्सेप्ट बताऊंगा कि कुछ बचेगा ही नहीं। दर्द क्या है? Missing number, wrong number series, number series, इनमें तुम्हारा हाथ पैर, ये कॉन्सेप्चुअल है, ये गलत होगा ही नहीं, ये इसमें कॉन्सेप्ट है, ये गलत हुआ तो मैं आज नहीं, आज नहीं समझ में आया कल समझ में आ जाएगा, कल नहीं समझ में आया परसों आ जाएगा, लेकिन 6 दिन बाद ये कह दोगे अगर तुम लगातार मुझे सुन रहे हो कि सर हाँ I can do any type of sitting arrangement, any type of distance direction, ये कह सकते हो, लेकिन कभी भी नंबर सीरीज में नहीं कह सकते कि I can do any type of number series, I can do any type of missing number, कभी जिंदगी में नहीं कह सकते हो। तो उसकी प्रैक्टिस जरूरी है। ये लैंग्वेज बेस्ड क्वेश्चन है, गलत होता ही नहीं। इसका आंसर बताओ, इसमें गिन लोगे ट्रायंगल? सॉरी की जगह नहीं है, वरना मैं सारे आगे वाले सारे दांत तोड़ने की क्षमता रखता हूं। अगर इसमें गलत किया तो आगे वाले सारे दांत तोड़ने की क्षमता रखता हूं मैं। टॉपिक वाइज क्यों ले पगला, क्या चाहिए तुमको टॉपिक वाइज? तुम लगातार एक हफ्ते मेरी क्लास पढ़ो और फिर टॉपिक वाइज देखना, सारे तरीके के तुम 6 दिन में सारे के सारे ट्रायंगल काउंटिंग देख लोगे, सारे के सारे स्क्वायर काउंटिंग देख लोगे, डिस्टेंस डायरेक्शन सारे के मैक्सिमम क्वेश्चन देख लोगे, ऑर्डर रैंकिंग देख लोगे। वैसे भी वीकेंड में पढ़ाने का मैराथन पढ़ाऊंगा मैं टॉपिक वाइज सारे एग्जाम्स के लिए। लाइव है बेटा, हम लाइव हैं, पापा की परी। <laughs> इधर देखो, इसमें क्या है सीधा सीधा, एक दो तीन, तीन दो पाँच एक छः छः छः, छः त्रिक अठारह। मुझे नहीं लगता कि कोई दर्द होना चाहिए, बहुत ज़्यादा दिमाग लगाओ। बीस वालों तुम लोगों की गलती नहीं है, जिनका बीस आया है, एक बच्चे का मैंने बीस जवाब देखा, बेटा तुम्हारा आंसर बीस नहीं आया क्योंकि तुम सॉल्व करके जवाब नहीं दिए हो, तुम ऐसे किए हो डिप डिप डिप, कच्ची नीम की सड़क बाबू धड़क धड़क, उसमें बैठा था पंजाबी, उसका नाम था शराबी, एन बेन चैन गो, तुम्हारा इस हिसाब से बीस आया है। तुमको ये पढ़ाई की जरूरत नहीं है, मोहब्बत की जरूरत है। आओ तुम मेरे गले लग जाओ बेटा, आओ, मारेंगे गधा नहीं तो तिरछा चलोगे नालायक नहीं तो। इसमें भी अगर बीस बताओगे तो इसका आंसर बताओ। और ये मैं हमेशा उन्हीं को बोलता हूँ जो मेरी क्लास रेगुलर करते हैं। नया बच्चा अगर गलत कर रहा है तो कोई बात नहीं बेटवा, आगे सही कर लोगे। ये मैं सुनते वही लोग हैं जो रेगुलर मेरी क्लास में रहते हैं। आप देखो हर सवाल इजी दे दूंगा तो कैसे काम चलेगा। शुरू में जब तुम अभी सॉल्व कर रहे थे तो अभी मैसेज कर रहे वो सर बहुत आसान, इतना आसान कैसे। अब ये जो सवाल है ये तो करो। अब देखो अगर मैंने तुमसे कहा कि इसमें आंसर क्या होगा तो देखो सीधा सीधा सा बात है, इसमें क्या है डिवाइडेड बाई टू है, इसमें क्या है प्लस थ्री है, इसमें क्या है डिवाइडेड बाई टू है, इसमें क्या है प्लस थ्री है, इसमें क्या है डिवाइडेड बाई टू है, तेरह दूनी छब्बीस है ना, तो थर्टीन पॉइंट टू फाइव। आशा करते हैं सहमत हो गए। अब हर सवाल आसान करा दूंगा तो फिर मानवता भी शर्मसार हो जाएगी। अगर हर क्वेश्चन एकदम इजी है ना, it's a lot of easy you know, एकदम आसान आसान करा दूंगा तो फिर मानवता भी शर्मसार हो जाएगी ना, अरे सर ये क्या करा दिया है ना। तो चलो अब थोड़े से ऐसे ऐसे, अब जैसे ये सवाल है शाम तक बैठे रहो, अगर हो जाए तो हमको बताना। मैं आप लोगों को एक बार लिख के दे देता हूं, आप आराम से, जितने लोग मुझे देकर जिनको लगता है अरे सर मैं reasoning का महापंडित हूं, मैं reasoning पढ़ना नहीं चाहता, आपको खुली चुनौती देता हूं, आप ये सवाल करके दिखाओ। और अगर सुनना शुरू कर दोगे तो चाहे सी एच एस एल हो चाहे सी जी एल हो, तुम कहोगे कि हाँ सर इस तरीके का सवाल अब मुझसे हो जाता है। आपको खुली चुनौती दे रहा हूं, करके दिखाओ। आप अगल बगल एक ही मोबाइल में तीन तीन लोग मुझे देख रहे हो, तो आप सबसे मैं बोल रहा हूं कि आप इसे करके दिखाओ। ये हम बगल में खड़े हैं, हम कहीं जा नहीं रहे। जल्दी से दिखाओ इसमें क्या होगा आंसर। खुली चुनौती है आप सभी को। हो जाए तो हमसे बात करना, नहीं तो सॉरी के साथ शरणार्थी हो जाना, बोल देना कि सर हमसे नहीं हुआ।
मैं आपको फिर कहता हूं नहीं होता है ये एक अलग बात है, लेकिन हम करना नहीं चाहते, हम देखना नहीं चाहते तो फिर गलत बात है। स्किप नहीं बेटा शहनाज, अब शहनाज खातून अगर आप स्किप कर दोगे बेटा तो मेरी क्लास में क्यों आए हो, अगर कुछ नया सीखने को नहीं मिलेगा तो। देखो अब मेरी बात बहुत गौर से सुनना, पता है उसने क्या किया, ये जो 417 है, तो 417 है उसे उसने क्या किया, 4 प्लस 1 प्लस 7 बराबर 12, ठीक। फिर क्या है ये 182, 182 is called 1 plus 8 plus 2 बराबर 11, 23, बिल्कुल सही है, 23 बिल्कुल सही है। अब किसी जिन्होंने स्किप कहा उन्हें उन्हें अब जब मैंने सॉल्व करके बताया तो उन्हें कैसा लगा, हाँ सर हाँ बहुत ज़्यादा कठिन नहीं है, अगर मैं इस तरीके के सवाल देखूँ तो आगे भविष्य में मैं इसे कर पाऊँ। लेकिन अभी जो हार गए हम नहीं करेंगे, हमसे नहीं हो रहा है। तो क्वेश्चन भी कहता है तथास्तु, हम यही चाहते थे, चलो निकलो यहाँ से। जो लोग जूझते नहीं आया तो कोई कोई गुनाह हो गया क्या कि नहीं आया? मैंने समझाया, हाँ sir now I feel much better, अब मैं आइंदा से ध्यान रखूंगा। इसमें कुल कितने ट्रायंगल है सोच के जवाब दो, और एक गलत मत करना बेटा। कोई गुनाह नहीं है कि उसे नहीं समझ में आना, लेकिन हम कोशिश ना करें, हम देखें ना, हम पढ़े ही ना, तो कोई सपने में आके थोड़ी ना बागेश्वर बाबा हमारे सपने में आ जाएंगे, बेटवा तुम पढ़ाई नहीं कर रहे उठो बैठ के, है ना। शाबाश। अब इधर आओ, इधर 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 आओ। अगर इसमें 3 दिन लगाओगे तो समाज तुमको क्या कहेगा, समाज तुमको किस नाम से पुकारेगा अगर ये गलत करोगे तो? 3 त्रों का 9, ये वाला 10 और ये वाला 11, ये वाला 11। अगर ये गलत कर दोगे तो समाज तुमको किस नाम से पुकारेगा बताओ? अब डिप डिप वालों को मैं नहीं कहता, डिप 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 कच्ची नीम की सड़क बाबू धड़क धड़क वालों को मैं नहीं कहता, लेकिन मैं पूछ रहा हूं, जल्दी सोचो। मैंने आपसे बोला था ना कि अभी अगर तुम लोग अंत तक मेरे साथ रुकोगे तो तुम लोगों के माथे पे पसीना न ला दिया तो मैं पढ़ाना बंद कर दूंगा। सारे पेपर थोड़े ना आसान करा दूंगा, शुरू में आसान कराया तो तुम लोग मगन हो गए, it's a lot of easy you know. एक तो आसान शुरू में, शुरू में दो चार तो आसान कराया तो सबसे हो गया, अरे सर ये तो हो गया। जब डसा, अरे सर ये तो हो ही नहीं रहा है। चलो हम बताएं, अब देखो उसने किया क्या है, बहुत ध्यान से सुनना। ये एक है और ये दो है, यानी वन मल्टीप्लाई बाई टू, ठीक है। फिर प्लस ये फोर है और ये थ्री है, यानी फोर मल्टीप्लाई बाई थ्री, यानी दो एक कम दो प्लस चार तिहाई बारह बराबर चौदह, ठीक। तो तीन त्रोका नौ और छः चौको चौबीस, यानी इनका इनका गुणा, इनका इनका गुणा, ठीक है ना। तो नौ चार तेरह यानी तैतीस, तो पाँच पाँच दूना दस और तीन एक कम तीन बराबर तेरह।
हाँ, अब कोशिश करते हैं, अब हम कहते हैं हम नहीं करेंगे, हमसे नहीं हो रहा है, तो फिर हम क्या, वाई अतुल अवस्थी क्यों ही इस पृथ्वी पर जन्म लिए? <coughs> इसका आंसर बताओ। B Z M O N N N H K, इनमें से कोई एक अलग है। अब मैं तुमको बताता हूं, इसको बस छोड़ना नहीं तुम लोग। मैं तुमसे गारंटी के साथ कहता हूं, इस क्लास में बैठा हुआ हंड्रेड परसेंट लोगों को मैं चैलेंज देता हूं, हंड्रेड परसेंट है ना, सोच के दिखाओ तुम। और आज तुम लोग ये कहोगे कि सर आप पता नहीं आज किस मूड में सवाल लेकर आए हैं कि आज तुम लोगों का दिल खुश कर दूंगा। शुरू में मैंने इतने आसान सवाल कराए कि तुम लोग कॉलर टाइट करके आत्मविश्वास से भर गए थे, अरे सर आज के reasoning बहुत आसान है, हम कर लेंगे। अब देखो हवा टाइट हो गई ना, इसीलिए कहते हैं समय की इज्जत करना चाहिए। देख लाल मेरे, जैसे उसने बोला कि आंसर क्या होगा, तो बी का अपोजिट होता है वाई, ठीक है, और वाई प्लस वन करेंगे तो आएगा जेड। एम का अपोजिट, ये अपोजिट है इसका, एम का अपोजिट होता है एन, एन में प्लस वन करेंगे तो हो जाएगा ओ। एन का अपोजिट होता है एम, एम में प्लस वन करेंगे तो हो जाएगा एन। यहां पर ऐसा नहीं हो रहा है। एच का अपोजिट होता है एस। अब बताओ कैसा लग रहा है, परेशान होना पड़ा? मैं इसीलिए कहता हूं कि एक बार सुनना शुरू कर दो, नहीं सुनोगे इसमें तकलीफ तुमको ज्यादा होगी। मेरी बात समझ में आ गई? कल नहीं लिया था क्लास। अब देखो ये लोग कितना गुस्सा करते हैं, सर आपने कल क्यों नहीं लिया क्लास। कल बेटवा थोड़ा सा मेरा कल नेट ही नहीं चल रहा था, ठीक है ना, नेट ही नहीं चला। अब देखो के को याद है, ये सवाल अक्सर एसएससी में पूछता है, ये सवाल अक्सर पूछा जाता है, और ये सवाल सबसे ज्यादा मुझे ये नहीं समझ में आता इस सवाल को कठिन समझ के क्यों पूछा जाता है। ये अक्सर पूछा जाता है और ये पता नहीं क्यों ऐसा पूछा जाता है कि जैसे बहुत कठिन हो। अभी सारे लड़के अभी दो सेकंड में इसको सवाल कर लेंगे। खुश रहो बेटा, खुश रहो, खुश रहो। हाँ, और यूपी पुलिस वालों के लिए मैंने बोला है, यूपी पुलिस का जिनका री एग्जाम है, एग्जाम डेट अभी तो काफ़ी दिन से मैं थोड़ा सा न्यूज़ से अपडेट नहीं हूँ, री एग्जाम के कुछ दिन पहले मैं सोच लूँगा कि आप लोगों का कुछ। हाँ देखो, जैसे हमने आपसे बोला, मेरी बात जरा समझ लेना।
के को याद है कि उसके पिता का जन्मदिन 20 दिसंबर के बाद, अगर बोला 20 के बाद, 20 के बाद आता है 21, 22, 23, 24, 25, 20 के बाद लेकिन 25 के पहले। जी को याद है कि उसके पिता का जन्मदिन 23 के बाद है, 23 के बाद है, यानी 23, 24, 25, 26, 27 और 28। ठीक, तो ये दोनों में कॉमन डेट क्या आई? तो जन्मदिन कब होना चाहिए? 24 तारीख। तो मेरे ख्याल से इस तरीके के सवाल में आपको दिक्कत नहीं आनी चाहिए जहां पे कॉमन, क्योंकि इन दोनों को याद है कि मेरे घर में लोगों का जन्मदिन इतने दिन, और इनको याद है कि मेरे जन्मदिन इन दोनों के बीच में, तो स्वाभाविक जो कॉमन डेट है दोनों के बीच में वही आंसर हो जाएगा। इसका बनाना है वाटर इमेज, इसका बनाना है वाटर इमेज। मैं आपको हमेशा कहता हूं कि सिर्फ बहते रहो। पानी को देखा है, जब नदी पहाड़ से निकलती है ना तो किसी रास्ते के किसी पत्थर से नहीं पूछती कि समंदर कितना दूर है, उसका काम है सिर्फ बहते जाना। तुम लोग ये सोचते हो कि ये मैं पढ़ रहा हूं मैं पास हो जाऊंगा, ये मैं पढ़ रहा हूं ये मैं पास हो जाऊंगा। अरे पहले पढ़ तो लो। किसी भी क्वेश्चन को पढ़ने से बुद्धि शार्प होती है। और हर तरीके से, जैसे वाटर इमेज मिरर इमेज है, मान लो कि तुम हर तरीके का क्वेश्चन पढ़ रहे हो। जैसे पहले लोग सोचते हैं, कभी इंस्ट्रूमेंट बजाना सीखा है? इंस्ट्रूमेंट जब हम बजाते हैं ना, जो ड्रम बजाते हैं ना, जो लोग ड्रम का मतलब समझते हो, जो ड्रम बजाते हैं उसमें जो ट्रेनर होता है ना, ड्रम सिखाता है, वो सबसे पहले कहता है कि कुछ दिन दोनों स्टिक ले लो और मट्टी में सिर्फ मम्मी डैडी इससे बजाओ, ऐसे ऐसे मम्मी इससे बजाओ, daddy mummy daddy mummy daddy mummy daddy बजाते रहो। अब उसमें बच्चा कहते हैं कि मुझे तो ड्रम बजाना सीखना है, वेस्टर्न पैटर्न के सॉन्ग बजाने हैं, और यहाँ हमारे ट्रेनर मम्मी डैडी बजवा रहे हैं। ऐसा नहीं होता। वो एक, एक होता है कि हम लोग किसी चीज को कितना शार्पनेस से, अब जैसे सवाल में तुम्हारी आदत है ऑप्शन से आंसर देने की, तो हर क्वेश्चन में, चाहे सी एच एस एल का पेपर कर रहे हो, चाहे सी जी एल का पेपर हो, चाहे जो हो, हमेशा अपनी बुद्धि को शार्प करने के लिए। अब इंग्लिश जो टीचर पढ़ाते हैं वो समझ में कब आएगा? जब फोर्थ स्टैंडर्ड की स्टोरी की बुक, बुक पढ़ना शुरू करोगे, फिफ्थ स्टैंडर्ड की स्टोरी की बुक पढ़ना शुरू करोगे, तो तुम्हें पैटर्न समझ में आएगा कि मुझे इंग्लिश पढ़ना कैसे। अब वोकैब समझा रहे हैं, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन समझा रहे हैं, क्लोज से समझा रहे हैं, छाती फट गई, मर गए तुम। और फिर सर गुरुजी हमको कुछ आता ही नहीं, क्योंकि सही मार्गदर्शन नहीं मिला तो जिंदगी में नहीं पढ़ सकते हो। अब जैसे उसने पूछा कि इसमें से वाटर इमेज कौन सा है, पहली बात तो जो इमेज ही खराब है उसको हटा दें। अगर ये मुस्कुरा रहा है तो सर के बल ये रोएगा तो है नहीं, यानी ये चला गया, चलो ठीक है। इसके चेहरे पे दोनों तरफ ग्लो आ रहा है, दोनों तरफ ये ग्लो आ रहा है, ये दोनों तरफ ग्लो आ रहा है, इसमें एक तरफ ग्लो गायब हो गया है, ये गड़बड़ा गया। और इसकी आंखों की पुतलियां अगर ऊपर की ओर हैं तो ये आंखों की पुतलियां नीचे की तरफ हो जानी चाहिए, इसलिए सी सही होगा, आंखों की पुतलियां। तो ऑप्शन हटा के सॉल्व करोगे तो जल्दी सॉल्व हो जाएगा। कितने ट्रायंगल है लो बताओ, आराम से सोच के बताओ कितने ट्रायंगल है। मैं आप, आप पे छोड़ देता हूं, आप लगा लो दिमाग, बात मेरी सही लगेगा तो मुझे फॉलो करना। कितने ट्रायंगल है सोच के देखो। मैं आपको तब भी समझाता था, अब भी समझा रहा हूं। हर तरीके का कितने ट्रायंगल है मैं सब कुछ आपको बताकर ही चलूंगा, ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। कभी भी मैं आपसे बोलूं तो एक बात याद रखना, यहां पर क्या है, ये एक है, ये दो है, ये तीन है, ये चार है, ये पांच है, ये छह है, ये सात है, ये आठ है। तो आठ का दो गुना क्या हो गया, सोलह हो गया, सोलह हो गया। अब तीन ये है, तीन ये है, तीन ये है, तीन ये है। कई लोग सोचते हैं सर आप तीन तीन, ये फॉर्मूला होता है बेटा, अंदर वाले को आठ गिना तो आठ का दो गुना कर दिया, यानी इसमें सोलह ट्रायंगल है। अब ये देखो एक दो और ये बड़ा वाला तीन, एक दो बड़ा वाला, तो ये हो गया चार तीन बारह, यानी सोलह हो गया, छह दो आठ यानी ट्वेंटी एट हो गया, ठीक। अब देखो दो दो ट्रायंगल एक्स्ट्रा है, दो इसमें ये वाला ये वाला, दो इसमें है तो दो इसमें भी है, दो इसमें भी है, दो इसमें भी है, आठ, अट्ठाईस में आठ और जोड़ ले तो कितना हो गया thirty six. Thirty six will be the right answer, thirty six will be the right answer, thirty six will be the right answer. क्या ख्याल है? भारी मिस्टेक हो गया, आप मुझसे सॉरी बोलना चाहते हैं? दो एक में निकला तो बाकी सब में दो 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 निकल जाएगा। आप मुझसे सॉरी बोलना चाहते हैं, मन में आ रहा है, प्रेम पूर्वक सॉरी बोलना चाहते हैं, बोल दीजिए, आपका सॉरी एक्सेप्टेड है, बोल दीजिए, सॉरी बोल दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। इसका आंसर बताओ क्या होगा? मैं हट जाऊं सामने से, क्योंकि ऐसे आ जाता हूं तो तुम्हारा टाइमर छुप जाता है। लो सोचो इसमें आंसर क्या होगा। अगर इसको डबल जीरो लिखेगा तो और इसको क्या लिखेगा, मैं बताऊं? अरे यार ये चीजें नहीं देखोगे तो कैसे काम चलेगा? अकेले बैठ के पढ़ोगे खुद, देखो अकेले बैठ के कैसे पढ़ोगे? देखो ये क्या है, एक दो तीन चार पाँच, यानी वॉवेल की संख्या है पाँच, एक दो तीन चार पाँच, कॉन्सोनेंट की संख्या है पाँच, तो पाँच में पाँच चला गया तो जीरो बचा, काम खत्म। उसी तरीके से वॉवेल माइनस कॉन्सोनेंट, यानी यहाँ पे भी जीरो आएगा तो जीरो जीरो हो जाएगा। Vowel minus consonant, vowel minus consonant, vowel minus consonant. कैसा लगा? Vowel minus consonant, vowel minus consonant. आगे बात समझ में? आगे चले, चलो आगे चलते। तो ये वाला हो गया, चलो और देख लेते हैं, और क्वेश्चन देख लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं। इसका आंसर बताओ, इसका कैलकुलेशन बताओ, हो जाएगा तो हमको बताना कि हाँ सर हमसे हो गया, नहीं होगा तो भी हमसे बताना कि सर हमसे नहीं हुआ। हाँ जल्दी से इसे कैलकुलेट कर लो। अब मेरी बात बहुत गौर से सुनना, देखो कैलकुलेशन देखो, देखो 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 एग्जामिनर के बीच का कैलकुलेशन देखो। उसने बोला 21 और 11 को आपस में जोड़ दो, उसमें क्या बोला 21 plus 11 then minus 13 is called 19। ये कैलकुलेशन है, इन दोनों को जोड़ना, जैसे 9 plus 10 then minus 5 is called 14। वैसे 13 और 20, 33 में 7 चला गया तो कितना बचा, 33 में 7 चला गया तो 26, 33 में 7 चला गया तो कितना बचा 26। सहमत हो मेरी बात से? सहमत हो मेरी बात से? चलो अच्छा, ये वाले सवाल तुम लोगों को आते हैं? एक बार मुझे यस सर केवल मैसेज करो, आंसर तो बता ही दोगे, एक बार ये बताओ ये आता है कि नहीं, यस सर या नो सर लिखो तो मुझे लगेगा कि मैं किनको समझा रहा हूं, मुझे ऐसा ना लगे कि मैं फर्जी आपका टाइम वेस्ट कर रहा हूं। ये सवाल आपको आते हैं कि नहीं? यस सर और नो सर मुझे मैसेज करो। ये सवाल आते हैं आप लोगों को? एक बार मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ ये आता है कि नहीं तुम लोगों को। भैया खुश रहो, खुश रहो। राहुल सुपर, नीलम ऑफिशियल भैया खुश रहो, वीके और भैया खुश रहो, खुश रहो, खुश रहो, आकाश, शिवानी। अब देखो मेरी वजह, मे, देखो अब मेरी बात बहुत गौर से सुनना। ये क्या है, ये क्या है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस। वैसे तो देखो चौबीस है ना, और इस चौबीस इसने आठ गुणे तीन किया है। कैसे? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, यानी योर सेल्फ योर सेल्फ बन रहा है ना। और जब मीनिंगफुल बनता है, क्योंकि देखो ये योर सेल्फ मुझे यहां से पता चला, तो Y O U R your self, Y O U R S E L F, ये बना your self your self your self your self. तो ये हो जाता है आप लोगों से, तो मैं टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। ये करके दिखाओ, ये करके दिखाओ, जिसका जिसका दिमाग चलता है। मैं आपको पूरा टाइम दूंगा, लेकिन मैं बार बार कहता हूं don't underestimate the power of reasoning, क्योंकि फाइनल सिलेक्शन में इस बार आप लोग 7 मई को नोटिफिकेशन देखिएगा, आपको कुछ ना कुछ परिवर्तन देखने को जरूर मिलेगा, मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं। आ गई बात समझ में? सेवेंटी टू सेवेंटी हम गिन के बताएंगे। जिसको नहीं आ रहा है एक बार एक्सेप्ट करो, पहले पहले एक बार लिखो ना, जिसको नहीं आ रहा है एक बार लिखो जी सर हमको नहीं आ रहा, जिनको नहीं आ रहा है। देखो मैं इसको पहले आपको समझाता हूं, इसको समझाता हूं। देखो इसमें कितने ट्रायंगल है, इसको पहले बहुत ध्यान से समझना ताकि तुम लोगों को कंफ्यूजन ना हो। ये ये इसमें अगर ट्रायंगल की हम बात करें तो 3 ट्रायंगल ये है, 3 ट्रायंगल ये है, 3 ट्रायंगल ये है, ठीक है, 3 ट्रायंगल ये है। और जो सबसे बड़ा वाला है, जो ये सबसे बड़ा वाला है, ये ये 3 इसमें भी है, 3, तो टोटल 4 3 12 हो गया। 12 के बाद ये वाला 13, 13 के बाद ये वाला 14, 14 के बाद ये वाला 15 और ये वाला 16, तो टोटल इसमें 16 ट्रायंगल है। तो जब करना तो इसको ऐसे करना कि 16 इसमें, 16 इसमें, 16 इसमें, 16 इसमें, 16 चौको चौंसठ, चौंसठ ये हो गया, और 1 2 3 4, 4 का 2 गुना कर दिया, कितना हो गया 8, 8 4 12, ये हो गया 72। 72 will be the right answer. हाँ बताओ, अब देखो कह रहा है सर आरसीबी और केकेआर, हम्म, हाँ, आईपीएल चल रहा है ना। अरे दस दस रुपये लगाने वालों, पिताजी अगर पैसा ना दें आईपीएल कहाँ से खेलोगे। लेकिन यार पांड्या को तो <laughs> मतलब जम के बेइज्जती हो रही है यार उसकी। मैं मतलब, अ, जैसे सोशल नेटवर्किंग साइट खोलता हूँ क्योंकि उसमें एक्टिव रहना पड़ता है, अ, इंस्टाग्राम पे या फेसबुक पे अपने, तो भाई साहब उस बंदे को भर भर के गरिया रहे हैं सब। हमने कहा कि बिचाओ बताओ, कुछ लोग होता है ना कि जैसे होता है कि कुंडली ही ग्रह दशा ही खराब होती है, जैसे गेम सभी खेलते हैं लेकिन विराट कोहली का एक अलग ऑरा बन गया, महेंद्र सिंह धोनी भगवान बन गए, सचिन तेंदुलकर परमेश्वर बन गए, लेकिन एक आध है बिना मतलब की फर्जी बकैती कि आईपीएल के पहले तबीयत खराब रहती है, जैसे आईपीएल आ जाता है एकदम चंगे हो जाते हैं क्योंकि आईपीएल में पैसा मिलता है। भाई उसको छपरी बोल रहे हैं पांड्या को, और बाप रे बाप उसकी इतनी बेइज्जती कर रहे हैं। तुम लोग भी तो देखे होगे। हम कहे बाप रे बाप, वो अपना वीडियो देखता होगा तभी मुझे लगता है कि क्या ही मैं बताऊं, लेकिन उसको इस बात से फर्क थोड़ी ना पड़ता है कि तुम क्या बोलते हो। आईपीएल खेल रहा है तो पैसा तो ले ही रहा है ना। हम लोग अपने में बोल के खुश हो जाते हैं, वो मोटा पैसा गिन रहा है। हाँ उसको बहुत मतलब पूरी सोशल नेटवर्किंग साइट में देखो उसको बेचारे ए छपरी, वो रोहित शर्मा को समझा रहा है कि ये किधर खड़ा होना है क्या है, मतलब <laughs> मैं तो देख रहा था अली बरी बाप रे बाप। देखो क्या है, रमेश तैंतीस विद्यार्थी रैंक में कक्षा में तेरहवीं रैंक है, सुरेश के नीचे से पांचवा है, रमेश और सुरेश के बीच। अरे यार ये क्या ही पूछ, I am sorry, rank तेरहवीं है, ये पूरे के पूरे कितने थर्टी थ्री है, और रमेश इधर से तेरह है, सुरेश इधर से पांचवा है, तेरह और पाँच कितना हो गया, पाँच तीन आठ अट्ठारह, यानी थर्टी थ्री माइनस एटीन, आठ पाँच तेरह एक, यानी पंद्रह आंसर सही आएगा। मुझे नहीं लगता कि इसमें किसी को कोई दिक्कत होनी चाहिए, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। Google Internet Explorer and search engine, हाँ जल्दी से बताओ। आईपीएल शुरू हो गया क्या? हाँ मैच शुरू हो गया, वो मुझे दिख रहा है। अब देखो, अगर मैं आपसे कहूं कि ये है इंटरनेट एक्सप्लोरर, ये है गूगल, ये है सर्च इंजन, ठीक है ना, ये दोनों के दोनों सर्च इंजन है जिनका आपस में कोई लेना देना नहीं है। अच्छा ये बताओ, तुम लोगों को इसका आंसर बताओ, तुम लोगों को ये चीज़ पता है ना कि ये मार्च जो है फाइनेंशियल क्लोजिंग है, ये मार्च जो है ये एफसी है यानी फाइनेंशियल क्लोजिंग है। इस समय तुम लोगों को किसी भी महापैक में 81% का ऑफ मिल रहा है अड्डा के Y two seven two coupon code से। कई लोगों ने मेरे से पूछा था कि सर हम वाई टू सेवन टू क्यों लगाएं, क्या है वाई टू सेवन टू में? तो वाई टू सेवन टू में मेंटोरशिप वाली बात मैंने आपको बताई थी, आपका पैन इंडिया रिजल्ट आउट जो होता है उसका जो फॉर्मेट है वो मैंने आपको बताया था। तो आज मैं आप लोगों को एक बार रिमाइंड करवा दे रहा हूं कि ये फाइनेंशियल क्लोजिंग का समय चल रहा है। यदि आपको जैसे एमटीएस महापैक में इस समय अगर आप लोग थोड़ा सा पैसे से साउंड हो, थोड़ा सा अगर है, तो मैं एक सजेशन दूंगा कि आप एसएससी महापैक ले लो। तो सीजीएल 2026 तक की सीजीएल पूरा फ्री, 2026 मार्च तक, पूरे एक, एक अप्रैल 2026 तक पूरा सीजीएल फ्री, पूरा CHSL free, MTS free, selection post free, सब कुछ फ्री SSC Maha Pack में। तो मैं आप लोगों को एक सजेशन दूंगा, इसका तुम मुझे आंसर बता देना जो लोग मुझे देख रहे हो, इससे सजेशन समझो तुम लोगों को जो जैसा, क्योंकि ये देखो जैसे वाई टू सेवन टू में जाते हो, अड्डा twenty four seven, Adda twenty four seven dot com पे गए, यहाँ ऑल कोर्सेज पे गए, एसएससी पे गए, तो ये जो SSC Maha Pack है ना, ये ग्रैंडफादर है। ये जो SSC Maha Pack है, ये, ये जो SSC Maha Pack है, इसमें सब होगा, ये होगा CGL, CHSL, SSC stenographer, selection post, MTS, GD, ये सब महापैक के अंदर होगा, सारी क्लासेस, सारी टेस्ट सीरीज, सब कुछ। और इसके अंदर देखोगे ना तुम्हारी आंखें खुल जाएंगी, बाप रे, ये SSC Maha Pack, इस पे क्लिक करना, ये सबसे पहले आएगा SSC Maha Pack, जिसमें CGL, CHSL, CPO, MTS, GD, Jharkhand सब कुछ इसके अंदर है। ये देखो, ये सारी एग्जाम इसके अंदर है। और ये इस समय सत्ताईस सौ उनचास का नहीं है, ये अठहत्तर परसेंट डिस्काउंट है केवल। वाई टू सेवन टू ही तुम लोग क्यों पूछते हो ना, क्यों लगाएं, जो लगाए उनसे मजा पूछो, वो जिंदगी भर याद करते हैं कि सर वाई टू सेवन टू ना लगाया होता तो बड़ा नुकसान हो जाता। वाई टू सेवन टू लगा के अप्लाई कर दो, जैसे वाई टू सेवन टू लगाओगे देखो चौबीस सौ निन्यानवे का हो गया। इस चौबीस सौ निन्यानवे रुपए में तुमको चौबीस महीने के लिए, यानी सौ रुपए पर मंथ, चौबीस सौ रुपए एक बार अगर तुमने दे दिया तो ये चौबीस सौ निन्यानवे रुपए में तुमको दस हजार चार सौ, दस हजार चार सौ अट्ठारह घंटे की वीडियो इस जन्म में खत्म भी नहीं कर पाओगे। दो हजार सात किताबों की पीडीएफ, दूसरी बात छह हजार पांच सौ तीस टेस्ट सीरीज, यानी दो लाख से ज्यादा सवाल, दो लाख से ज्यादा सवाल, वो भी डिटेल सोल्यूशन के साथ, हिंदी और इंग्लिश दोनों ही भाषा में। ये वीडियो जो है वो हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषा में, ठीक है ना। और दो हज़ार घंटे की लाइव क्लास, यानी एक अप्रैल दो हज़ार छब्बीस तक चाहे सीजीएल कोई जितनी बार आ जाए, चाहे सीएचएसएल, चाहे एमटीएस, चाहे जीडी, चाहे सिलेक्शन पोस्ट, चाहे सीपीओ, चाहे जितनी बार आ जाए, सारे बैच फ्री। जितने भी नए बैच बनेंगे दो हज़ार छब्बीस के एक अप्रैल तक जितने बैच बनेंगे फ्री, जितनी नई टेस्ट आएगी फ्री, जितनी हम नई किताबें लॉन्च करेंगे उनकी ई बुक फ्री, यानी सब कुछ अड्डा में दो साल तक अगर हम सांस भी लेंगे तो तुमसे बिना पूछे नहीं लेंगे। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि आपको कूपन कोड गलत यूज नहीं करना है, आपको कूपन कोड वाई टू सेवन टू ही लगाना है, कूपन कोड वाई टू सेवन टू ही यूज करना है, ये बात याद रखिएगा, ठीक है। अब जिनको लगता है ये तो उनके लिए जो ले सकते हो, तो वो जिंदगी में पूरे दो साल अगर अतुल अवस्थी को देख के ये ना कहे कि सर आपने वो जो महापैक दिलवा दिया था, लोगों ने बत्तीस बत्तीस सौ में लिया है, इस समय फाइनेंशियल क्लोजिंग चल रही है तो चौबीस सौ रुपए में तुमको ये मिल जाएगा। दूसरी बात अब मैं आपको बता दूं, अगर एमटीएस की तैयारी कर रहे हो तो इस समय एमटीएस ये है, ठीक है ना। तो एमटीएस में ये याद रखिएगा, ये जो आप एमटीएस देख रहे हैं ये अठहत्तर परसेंट है, देखो कितना कम हो गया ये एमटीएस महापैक, मतलब एक अप्रैल दो हज़ार चौबीस तक इस बार तुम्हारा सिलेक्शन हो जाए, यूजर आईडी पासवर्ड किसी और को दे देना। देखो अभी पहले अच्छे से रेट देख लो, लगभग आठ सौ अस्सी रुपए है। जादू देखो अब, अब जादू देखो, वाई टू सेवन टू लगाओ, इसलिए कहते हैं वाई टू सेवन टू ही लगाना, वरना कहोगे सर हमारे इतने का नुकसान हो गया। वाई टू सेवन टू ही लगाना, देखो सात सौ निन्यानवे का हो गया, देखिए कम हो गया ना सौ रुपए। अब ये इतना तो कम हुआ ही हुआ, अलग से क्या मिल जाएगा, पूरी मेंटोरशिप मिल जाएगी, सब कुछ इसके अंदर फ्री मिल जाएगा। देखो दो हजार दो सौ तिरानवे टेस्ट सीरीज मिल जाएगा, ठीक है, इतनी इतनी ई बुक, ये देखो इतने घंटे की क्लास, ये सब कुछ। लेकिन ये याद रखना, मैं फिर कह रहा हूं, कूपन कोड गलत मत लगाना। और सबसे बड़ी बात क्या है, और प्राइस कितना होगा, सात सौ निन्यानवे, सिर्फ सात सौ निन्यानवे रुपए, ठीक है ना, सिर्फ सात सौ निन्यानवे। लेकिन कूपन कोड ये याद रखना कि आपको कूपन कोड लगाना है वाई टू सेवन टू। ये देखो, ये कूपन कोड लगाना है जो ये लगा हुआ है, Y two seven two coupon code, पहली बात। दूसरी बात कि डबल वैलिडिटी है, यानी बारह महीने का तुम पैसा दे रहे हो, तुम चौबीस महीने यानी एक अप्रैल, एक अप्रैल दो हजार छब्बीस तक सब कुछ फ्री, एक अप्रैल दो हजार छब्बीस तक सब कुछ फ्री। चाहे जिस भी, अगर वाई टू सेवन टू लगा है तो चाहे जिस टीचर से बात करना चाहो करो, जिस टीचर से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करना चाहो, सब कुछ तुम्हारे लिए फ्री हो जाएगा अगर Y two seven two coupon code लगा है तो। अब मजा देखा, अब समझा वाई टू सेवन टू क्यों लगवाता हूं। इसलिए अड्डा ने एक ऐसा कूपन कोड बनाया वाई दो सात दो, वाई दो सात दो। हम जिंदगी भर तुम्हारा साथ नहीं छोड़ेंगे, ये हमारी जिम्मेदारी है, ठीक है ना। तो बाकी क्लास कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बता देना। खुश रहो, मस्त रहो, सलामत रहो, ईश्वर आपको सद्बुद्धि दे।